Hey guys, जय शिव शक्ति। कैसे हो आप सभी? आई होप सब अच्छे होंगे। तो आज हम जल्दी से रीडिंग करते हैं। फुल मून आ रहा है, उसके ऊपर आपकी एनर्जीज़ पे, आपके पर्सन की एनर्जीज़ पे क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा। तो गाइस, जो भी टफ टाइम अभी तक आप फेस कर रहे थे उसके अंदर बैलेंस आने वाला है। आपका टफ टाइम जो अभी तक चल रहा था वो अब ख़त्म होने वाला है। आपके रिलेशनशिप में, आपके करियर में, आपके किसी भी फील्ड में अगर आप कोशिश कर रहे थे और वहाँ पे काम नहीं बन रहा था तो अब वो काम धीरे-धीरे बनने वाले हैं और बड़े चेंजेस आने वाले हैं आपकी लाइफ में, आपके पर्सन की लाइफ में एज वेल। आपके रिलेशनशिप में अगर आप कोई भी थर्ड पार्टी सिचुएशन फेस कर रहे थे तो वो थर्ड पार्टी कुछ भी हो सकती है। आपके फैमिली मेम्बर ना मान रहे हों, आपके पेरेंट्स ना मान रहे हों, या फिर कोई थर्ड पर्सन, या फिर ईगो उनका, एटीट्यूड उनका, ये भी कह सकते हैं। तो गाइज़ ये भी बहुत जल्दी अब फुल मून के बाद ख़त्म होने वाला है और आपके पर्सन आपको सामने से मैसेज करने वाले हैं और उनका कॉल मैसेज आपको रिसीव हो सकता है या फिर किसी के थ्रू वो आपसे बात कर सकते हैं, आपका हालचाल ले सकते हैं, आपको मिलने बुला सकते हैं। तो गाइज़ इससे अच्छा और क्या ही होगा। आप अगर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में थे तो ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन आपकी ख़त्म होने वाली है। और जितना भी प्रॉब्लम आप फेस कर रहे थे अभी तक, जो भी दुख आपने सहे हैं, तो गाइज़ आपको उसका रिवॉर्ड देने वाले हैं भगवान। आपको आपके एक एक आंसुओं का जवाब मिलने वाला है। आपको जो भी दर्द आपने सहा है उन सभी का आपको हिसाब मिलेगा। तो गाइज़ मैं तो आपको यही कहूँगी कि अब आप खुश हो जाओ, क्योंकि आपके हंसने मुस्कुराने के दिन अब आ चुके हैं। और जो भी आपके लाइफ में पास्ट में हुआ है तो आप उसको एज अ लेसन लो और उनसे सीखो, अपनी गलतियों से सीखो, अपने दुख से सीखो और लाइफ में आगे बढ़ो, क्योंकि खुशियाँ आपका इंतज़ार कर रही हैं। जो भी पॉजिटिव चेंजेस आप चाहते थे अपनी लाइफ में कि ये चीज़ें आप मैनिफेस्ट कर रहे थे काफ़ी टाइम से, तो वो चीज़ें आपको मिलने वाली है, रियलिटी में मिलने वाली है। अभी तक आपने जो भी सपने देखे थे, जो भी आपके ड्रीम्स थे कि काश ऐसा हो जाए, काश वैसा हो जाए, काश ये मेरे को मिल जाए, जो भी आपके ड्रीम्स थे किसी भी चीज़ में, तो वो आपकी विशेज़ अब फुलफ़िल होने वाली है। तो गाइज़ अब खुद के ऊपर फोकस रखो, सेल्फ लव पे ध्यान दो।